नमस्कार साथियों, जैसा कि आप लोगों को जानकारी है 17 अगस्त 2022 से Railway Group D की एग्जाम प्रारंभ हो रही है और बहुत से स्टूडेंटों के स्वाभाविक ये प्रश्न जरूर आप लोगों के मन में आया होगा कि 2018 Railway Group D की भर्ती में किस जोन की कट ऑफ सबसे अधिक रही थी और किस जोन की कट ऑफ आपकी सबसे कम रही थी। तो थोड़ी सी अपन लोग चर्चा करते हैं। अगर अपन लोग बात करते हैं कि सबसे अधिक कौन से जोन की गई थी, तो अपन लोग बात करते हैं कोलकाता की। तो कोलकाता की जो आप लोगों की फाइनल कट ऑफ गई थी अस्सी पॉइंट सत्तावन। अगर अपन लोग साथियों सबसे कम कट ऑफ की बात करते हैं तो सबसे जो कम कट ऑफ है वो आप लोगों की गई थी बेंगलुरु की, और वो गई थी आप लोगों की बासठ पॉइंट जीरो एक। अब जो Railway Group D की जो कट ऑफ है वो तीन टाइप से आप लोगों की दी गई थी। एक तो अकॉर्डिंग टू कम्युनिटी, भाई जनरल है, ओबीसी है, एससी है, एसटी है। एक आपकी दी गई थी एक्स सर्विसमैन की, और सबसे कम Railway Group D की जो कट ऑफ उन स्टूडेंटों की जाती है जिन्होंने रेलवे से अप्रेंटिसशिप कर रखी है, और रेलवे उस अप्रेंटिसशिप को किस नाम से जानता है, सीसी एक सीसी ए ए के नाम से जानता है। यानी कि आप लोगों का कोर्स कंप्लीटेड एक्ट अप्रेंटिसशिप, जिन्होंने रेलवे से अप्रेंटिसशिप कर रखी थी उन स्टूडेंटों की कट ऑफ आप लोगों की सबसे कम जाती है। तो इस भर्ती में भी अगर जिन बच्चों ने अप्रेंटिसशिप कर रखी है तो अनुमानित उनकी कट ऑफ भी सबसे कम रहने की आप लोगों की संभावनाएं हैं। तो अब अपन लोग चर्चा करते हैं कि अकॉर्डिंग टू जोन किस जोन की कितनी आप लोगों की कट ऑफ रही थी। तो देखिए साथियों, सबसे पहले अपन लोग बात करते हैं आपके जोन अजमेर की। अजमेर जोन में अगर अपन लोग बात करते हैं कि जनरल कैटेगरी वाले स्टूडेंटों की कितनी रही थी, तो seven three point seven three cut off आप लोगों की गई थी। ओबीसी की सेवन जीरो यानी कि सत्तर नंबर गई थी आप लोगों की, एससी वालों की तिरसठ नंबर गई थी और एसटी वालों की आप लोगों की साठ नंबर गई थी। अगर अपन लोग बात करें एक्स सर्विसमैन वालों की चालीस, तीस, तीस, तीस। अब जिन बच्चों ने अप्रेंटिसशिप कर रखी है उनकी कट ऑफ देख लीजिए आप लोग, यानी कि अप्रेंटिसशिप कर रखी है और अजमेर से जिस बच्चे ने भरा था चालीस। अब देख लो भाई अप्रेंटिसशिप का कितना फायदा होता है, कहाँ चालीस नंबर और कहाँ आप लोगों के तिहत्तर नंबर। अगर कोई स्टूडेंट आप लोगों का ओबीसी कैटेगरी का है और उसने रेलवे से अप्रेंटिसशिप कर रखी है तो जो दो हज़ार अठारह में आपकी कट ऑफ कितनी रही थी, मात्र और मात्र तीस। एससी वालों की तीस पॉइंट तैंतालीस और ये एसटी वालों की बत्तीस पॉइंट अट्ठावन। यानी कि जो एसटी कैटेगरी वाले स्टूडेंट है उन्होंने अप्रेंटिसशिप कुछ संख्या में आप लोगों की ज्यादा ही कर रखी थी। ये बातचीत थी आप लोगों की अजमेर जोन की। इसी प्रकार अपन लोग बात करते हैं आपके अहमदाबाद की, तो अहमदाबाद की आपकी जनरल की जो है 71 है। और अगर अपन लोग आगे बात करते हैं ओबीसी की आपकी 66 है, एससी की 60 है, एसटी की आप लोगों की 57 है। इसी अकॉर्डिंग इसी तरीके से अपन लोग अगर कैटेगरी वाइज और एक्स सर्विसमैन की देखते हैं तो 40 है, 30 है, 30 है। एसटी इसका मतलब क्या है, यहाँ सीटें उपलब्ध नहीं है। दूसरी चीज, या फिर यहाँ इस कैटेगरी का स्टूडेंट आप लोगों का फॉर्म नहीं अप्लाई किया है। और अप्रेंटिसशिप वाले देख लो आप लोग 40, 30, 30, 30। अब देखो ये 40, 30, 30 क्यों गया गया है आपको पता, रेलवे जो रेलवे है वो मिनिमम जो मार्क्स है उसकी कैटेगरी भी रखता है, तो 40 से कम तो आप लोगों के आने आने चाहिए। कौन सी कैटेगरी के, जनरल के, चाहे वो किसी भी कैटेगरी का स्टूडेंट हो। 30 नंबर, 30 नंबर, 30 नंबर, क्योंकि इनसे कट ऑफ आप लोगों की किसी भी जोन की नहीं जाएगी, क्योंकि मिनिमम आप लोगों के क्वालिफाई नंबर है जो रेलवे ने 2018 में निर्धारित किए थे। आगे अपन लोग बात करते हैं कौन, अहमदाबाद जोन के बाद में इसी तरीके से इलाहाबाद जोन की, तो देख लीजिए आप लोग जनरल की 74 है, ओबीसी वालों की 69 है, एससी की 62 है, एसटी की 50 है। ये आपकी एक्स सर्विसमैन की दी हुई है और ये आप लोगों की अप्रेंटिसशिप की दी हुई है। तो देखो 30 से तो आप लोगों को ऊपर ही मिल रही है। इसी प्रकार यदि अपन लोग बात करते हैं अपने भुवनेश्वर की, तो जनरल की आप लोगों की 73 है, ओबीसी की 69 है, एससी की आप लोगों की 60 है, एसटी की आप लोगों की 55 है। और ये आप लोगों की एक्स सर्विसमैन की बात है और ये आप लोगों की जिन बच्चों ने अप्रेंटिसशिप कर रखी है। अप्रेंटिसशिप का जो फायदा है वो केवल और केवल आप लोगों को Railway Group D में मिलता है। बाकी रेलवे टेक्नीशियन है, लोको पायलट है, जेई है, सीनियर सेक्शन इंजीनियर है, आपका एनटीपीसी है, इनमें आप लोगों को जो है अप्रेंटिसशिप का फायदा नहीं मिलता है। आगे अपन लोग बात करते हैं भोपाल। भोपाल में आप लोगों की 75 है जनरल की, ओबीसी की 70 है, एससी की 63 है, एसटी की आप लोगों की 58 है। और अगर अपन लोग अप्रेंटिसशिप वालों की और एक्स सर्विसमैन की बात कर रहे हैं तो देखो 30 से 0 यानी कि यहाँ पर आपका स्टूडेंट बैठा नहीं है। आगे अपन लोग बात करते हैं बेंगलुरु की। ये Railway Group D का 2018 का वो जोन था जिसमें आप लोगों की सबसे कम कट ऑफ गई थी अकॉर्डिंग टू कम्युनिटी, और बाकी 30 से और 40 से कम तो जा ही नहीं सकती, चाहे एक्स सर्विसमैन हो चाहे आप लोगों की कोई सी भी कैटेगरी हो, 62। और इस कारण हो सकता हो कि इस बार सबसे ज्यादा वहां फॉर्म आप लोगों के अप्लाई हुए हो। ओबीसी आप लोगों का 56 है, एससी आपका उनचास नंबर है, एसटी वाला आप लोगों का 48 नंबर है। आगे अपन लोग दूसरे जोन की बात करते हैं। दूसरा जोन आप लोगों का बिलासपुर, जनरल 70 है, ओबीसी 66 है, एससी 59 है और एसटी आप लोगों का 52 है। अप्रेंटिसशिप वाली आप लोगों को दिखाई दे रही है। सबसे ज्यादा स्टूडेंट तो कम्युनिटी के, सबसे कम आप लोगों के ये रहेंगे।
और चेन्नई की देख लीजिए आप लोग, जनरल की इकहत्तर है, ओबीसी की अड़सठ है, एससी की इकसठ है और एसटी की पचपन है। इसी प्रकार चंडीगढ़ की देख लीजिए, ये भी आप लोगों का चर्चित जोन रहता है। जनरल की आपकी पिचहत्तर है, ओबीसी की अड़सठ है, एससी की चौंतीस है और एसटी की पचपन है। अब अगर अपन लोग गुवाहाटी की बात करते हैं, ये भी आप गुवाहाटी भी आप लोगों का मैक्सिमम कट ऑफ के नजदीक वाला है। आपका सत्तर नंबर, सतहत्तर नंबर है सॉरी, ओबीसी बेहतर है, एससी सड़सठ है, एसटी सत्तावन है। इसी प्रकार अपन लोग गोरखपुर की बात करते हैं, तिहत्तर जनरल कैटेगरी, उनहत्तर ओबीसी, एससी साठ, एसटी आप लोगों का चौवन नंबरों में है। आगे अपन लोग कोलकाता, कोलकाता कौन सा जोन है जिसकी Railwaygroupd की सर्वाधिक कट ऑफ गई थी 2018 में, ये आप लोगों के सामने है। अस्सी पॉइंट सत्तावन, ओबीसी इकहत्तर पॉइंट सतहत्तर, एससी इकहत्तर पॉइंट सात। देख लो ओबीसी और एससी की आपकी इक्वल सी की गई है, एसटी की पचपन गई है। ठीक है भाई, तो सबसे अधिक कट ऑफ की यदि अपन लोग बात करते हैं तो कौन सा जोन आता है भाई आपका? कोलकाता वाला जोन आता है। आगे अगर आगे अपन लोग बात करते हैं मुंबई जोन, देख लो मुंबई की लोगों को पहले पिछली बार ये लग रहा था कि भाई सर्वाधिक रहेगी, लेकिन देख लो आप लोगों की सड़सठ रही थी जनरल वालों की, ओबीसी वालों की तिरसठ रही थी, एससी वालों की अट्ठावन, एसटी वालों की बावन। पटना की यदि अपन लोग बात करते हैं तो स्वतंत्र ये भी मैक्सिमम में ही शामिल था कट ऑफ में, क्योंकि ये भी गुवाहाटी है, कोलकाता है, आपका पटना है। स्वतंत्र है जनरल, ओबीसी बेहतर है, एससी इकसठ है, एसटी अट्ठावन है। आगे अपन लोग रांची की बात करते हैं तो जनरल छिहत्तर है, ओबीसी इकहत्तर है, एससी बासठ है, एसटी अट्ठावन है। अगर अपन लोग बात करते हैं सिकंदराबाद की तो जनरल की उनहत्तर है, ओबीसी की पैंसठ है, एससी की उनसठ है और एसटी की छप्पन है। ठीक है भी, तो ये आप लोगों के जोन थे। और इस बार आप लोगों ने कौन कौन से जोन से आप लोगों ने फॉर्म अप्लाई किया है, तो कट ऑफ एक पिछली भर्ती की जो आपकी जानकारी में है। बाकी आप लोगों को Railwaygroupd का जो सिलेबस है उसको पॉइंट टू पॉइंट तैयार करना चाहिए, अच्छी प्रैक्टिस करनी चाहिए। और जो ऑनलाइन माध्यम से आप लोगों के लिए कुछ हो सकता है, CSS CENTER SIKAR जरूर आप लोगों के लिए एक दो दिन में जल्दी कोई अच्छा कदम उठाएगा। आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं, अच्छी मेहनत करें। और ये लगभग एक लाख तीन हज़ार के लमसम लमसम शायद ये रेलवे जो डी ग्रुप का आप लोगों का नोटिफिकेशन 2019 में आप लोगों का रिलीज हुआ था, उसे आप लोग ज़रूर सरकार ने आपको वेट करवाया है, लेकिन अभी 17 अगस्त से आप लोगों के एग्जाम स्टार्ट है। ज़रूर आप लोग अच्छी मेहनत करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।